Hello guys, welcome to my YouTube channel. Guys, इस वीडियो में हम नीट यूजी 2024 की जो काउंसलिंग है उसके रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको जो प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने जो भी अपडेट आई थी एमसीसी की तरफ से न्यू अपडेट रिजाइनेशन की, वो दे चुका हूँ कि एक तारीख तक रिजाइनेशन की प्रोसेस होने वाली है और उससे क्या इफ़ेक्ट पड़ने वाले है, सारी चीज़ों के बारे में बात कर चुका हूँ। अब देखिए, बहुत सारे जो स्टूडेंट है उनका मेजर डाउट है सीट ब्लॉकिंग के बारे में, ठीक है, कि सीट ब्लॉकिंग थर्ड राउंड के अंदर होगी या नहीं होगी, कितनी परसेंट होगी और उसका क्या इफेक्ट कट ऑफ पर देखने को मिलेगा, क्या कट ऑफ राउंड थ्री के अंदर जा सकती है यदि सीट ब्लॉकिंग होती है तो, ठीक है, यदि सीट ब्लॉकिंग होती है तो इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले सीट ब्लॉकिंग होती क्या है, तो सीट ब्लॉकिंग देखिए आप समझ सकते हैं कई चीज़ों से सीट ब्लॉकिंग को समझा जा सकता है। तो फर्स्ट नंबर का पॉइंट है, यदि आप स्टेट से भी सीट ले लेते हैं और ऑल इंडिया कोटा से भी यदि किसी राउंड में आप दोनों से सीट ले लेते हैं एक साथ, तो उसको नंबर वन आप सीट ब्लॉकिंग बोलेंगे। दूसरा पॉइंट सीट ब्लॉकिंग का ये है कि जैसे कि आपको ऑल इंडिया कोटा के सेकंड राउंड में आपको कोई कॉलेज मिल गया, आप उसको ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, आगे ज्वाइन नहीं कर रहे तो राउंड थ्री में आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन करा के आप क्या कर लेंगे, दोबारा से काउंसलिंग में आ जाएंगे। तो और उसके बाद में स्टेट का जो राउंड टू है उससे भी सीट ले लेंगे और ऑल इंडिया कोटा के राउंड थ्री से भी आप सीट ले रहे हैं कहीं ना कहीं, तो इसको ओवरऑल अपन बोलेंगे कि सीट ब्लॉकिंग हुई है, ठीक है। अब सीट ब्लॉकिंग होने के चांसेज क्यों हैं ज़्यादा, तो उसका समझ लीजिए कारण कुछ स्टेट हैं, जैसे कि अपन राजस्थान के बारे में ही बात कर लेते हैं। राजस्थान की जो स्टूडेंट है अभी भी कन्फ्यूज़न में, ठीक है, रिजाइनेशन की डेट आपकी दे दी गई है एक तारीख है, बट वे अभी भी कन्फ्यूज़न में है कि कहीं हमको राजस्थान काउंसलिंग वाले जो हैं काउंसलिंग से बाहर तो नहीं कर देंगे यदि हम स्टेट से ऑल इंडिया कोटा से सीट ले लेंगे तो। इसका कन्फ्यूज़न अभी भी बना हुआ है, उस पर कोई क्लियरिटी नहीं दी है, बट कुछ स्टूडेंट रिस्क भी ले रहे हैं, कुछ नहीं भी ले रहे हैं, दोनों तरफ से बातें चल रही हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से भी आपको जैसे कि सीट ब्लॉकिंग देखने को मिलेगी। दूसरा पॉइंट, जैसे कि कुछ स्टूडेंट को साउथ की तरफ कॉलेज मिले, साउथ वाले स्टेट में, तो वो क्या करेंगे, अभी सेकंड राउंड में कॉलेज नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे, उसका रीज़न ये है कि वो दूर अभी नहीं जाएंगे, क्योंकि उसका रीज़न है सीधा सीधा सा, आप सोचेंगे कि पचपन सौ रुपया दोबारा से अपन खर्च करके रजिस्ट्रेशन करा के और पचपन सौ रुपये में दोबारा से काउंसलिंग में थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर लेंगे और दोबारा से कॉलेज अलॉट करा लेंगे, उसके बाद में जो भी कॉलेज मिलेगा उसमें अपन रिपोर्टिंग कर लेंगे, ठीक है। तो वो उस दूर जाने की बजाय यहाँ पर रहने का भी पसंद करेंगे, सेकंड राउंड में वो रिपोर्टिंग नहीं करवाएंगे, क्योंकि अभी भी जो स्टेट का राउंड टू है वो बचा हुआ है, उसकी वजह से वो देखेंगे स्टेट राउंड टू में यदि बेटर कॉलेज मिल जाता है तो वो वहाँ से ज्वाइन कर लेंगे, otherwise round three all India quota का होगा उसमें दोबारा से आ जाएंगे और दोबारा से सीट लेंगे। तो उसकी वजह से जो है कट ऑफ कहीं ना कहीं जैसे कि आपकी इंक्रीज़ होती हुई दिखाई देगी राउंड थ्री के अंदर। इंक्रीज़ का मतलब मेरा ये है कि यहाँ पर जितनी अपन एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कट ऑफ घटनी चाहिए उतनी नहीं घटेगी, यानी ये है सिस्टम, ठीक है। तो अब कितनी कट ऑफ जा सकती है Seat Blocking पर मैंने आपको कंप्लीट जानकारी इसमें दे दी है। अब कितनी कट ऑफ जा सकती है उसके बारे में बात कर लेते हैं यदि Seat Blocking होती है तो, ठीक है। तो राउंड थ्री के अंदर कट ऑफ जाएगी, ठीक है। यदि Seat Blocking होगी तो अनरिजर्व में मिलेगा चौबीस हज़ार पाँच सौ तक, ठीक है, Seat Blocking होगी तो, और नहीं हुई तो पच्चीस हज़ार तक मिल जाएगा राउंड थ्री के अंदर। उसके बाद में ओबीसी में जो कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है, चौबीस हज़ार आठ सौ Seat Blocking होगी तो, और यदि नहीं हुई तो पच्चीस हज़ार दो सौ तक मिलेगा, कन्फर्म है। उसके बाद में ईडब्ल्यूएस में आपको यदि Seat Blocking हुई तो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ तक देखने को मिलेगा, और यदि Seat Blocking नहीं हुई तो अट्ठाईस हज़ार तक देखने को मिलेगा। बट Seat Blocking होने के चांसेस सत्तर परसेंट है कि सत्तर परसेंट Seat Blocking होगी ही होगी, ये कंफर्म मान के चलना, ठीक है। उसके बाद में एससी, एससी के अंदर Seat Blocking हुई तो एक लाख पैंतीस हज़ार तक मिल जाएगा, ठीक है, वरना एक छत्तीस तक जा सकता है ये कट ऑफ। उसके बाद में एसटी में यदि Seat Blocking हुई तो आपको ये कट ऑफ देखने को मिलेगी एक उनहत्तर के समथिंग, एक लाख उनहत्तर हज़ार। और यदि Seat Blocking नहीं हुई तो आपको सीधे सीधे देखना कट ऑफ एक पिचहत्तर तक भी जा सकता है एसटी के अंदर। ये चौंकाने वाले आंकड़े आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपको मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी है। इस तरह से कट ऑफ राउंड थ्री के अंदर रहने वाली है। तो मेजर स्टूडेंट्स का बहुत सारे स्टूडेंट लगातार मैसेज कर रहे थे, कॉल्स आ रहे थे, कट ऑफ क्या जा सकती है राउंड थ्री के अंदर और Seat Blocking हुई तो क्या जा सकती है। दोनों चीज़ों को मैंने आपको डिफ्रेंशिएट करके बता दिया है और क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं Seat Blocking की वो भी मैंने आपको समझा दिया है, और क्या होती है Seat Blocking, कौन-कौन से फैक्टर्स को आप समझ सकते हैं इसमें, वो मैंने संपूर्ण जानकारी आपको दे दी है।